शाजापुर के बंड़ा थाना छेतर के इबराहिमपुर के पास हाईवे पर उस वक्त चीख पुकार मच गई जब मजदूरों से भरा टैमपो एक कार से टक्रा गया इस हास्से में महिलाव समित एक दरजन से ज़्यादा मजदूर घायल हो गए जिन में से छेकी हालत नाजुक बताई जा रही है बताया जा रहा है कि रविवार देर शाम सभी मजदूर खेश से मजदूरी करके टैमपो से लोट रहे थे इस दोरान नैशनल हाई बेपार टैमपो और कार की टक्कर हो गई वही मौके पर पहुची पुलिस ने घायलों को अस्पताल विजवा कर आगे की कारेवा ही शुरू कर दी है गाड़ी आ रहे थी पूरंपुर से बंडा के लिए ब्राहिमपुर गाओं है और टैमपो आ रहा था बंडा से रोपाई करके धान लगाई के लेवर आ रहे थी और यहां एक्सिडेंट हुआ है और यहां पे कम से कम 13 से 14 लोग गंभीर रूप से घायल है जुने इन जन्हें मुलाब चेहरे बिल्कुल दस गये हैं यहां से लेकर यहां एक पार हो गया जाइड किसी के सिर में चोड़ है किसी के अंदर है हमारे गाव के लेवर है चाची है गाव में की दादी है और काफी लोग है पड़री के हैं यहीं पास के हैं